आए हैं। और जो लोग आए हैं वो खाली यही समझ रहे हैं कि इस बंगाल को सुधारना है। अब ये बंगाल महिलाओं के लिए खतरे से खाली नहीं है। तो इस लड़ाई में हम सबको इकट्ठे होकर लड़ना है। अगर कोई खेत में काम करते हैं, कोई ऑफिस में काम करते हैं, कोई जूट में काम करते हैं, सबको इकट्ठे होकर इस लड़ाई में शामिल होना है। और इस लड़ाई में शामिल होने के लिए हम लोग आए हैं। यहाँ तक कि जो लोग लोगों के घर में काम करते हैं वो भी आए हैं। तो यही एक सबसे बड़ी बात है कि हम महिला लोग इस दशक में खड़े होकर आगे बढ़ना चाहते हैं। हर महिला सवेरे से लेकर शाम तक अपनी जिंदगी की कहानी लिखते रहते हैं और हमारा नाम वहीं पर बस जाता है कि महिला है, इनको खाली खाना बनाना है और बच्चे को जन्म देना है। बिल्कुल नहीं, इसके विरोध में है। हम महिलाएं हैं, हम आगे बढ़ना चाहते हैं, हम जीना चाहते हैं और वो भी इज्जत के साथ। और आज के इस वक्त पर, इस समय पर खड़े होकर हम लोग यही कहना चाहते हैं और इसके बाद और कुछ भी नहीं कहना चाहते हैं कि इसलिए कि ये जिंदगी जो है, इस जिंदगी की जो कहानियां लिखी जाती है, हम महिला लिखते हैं। ये सारे इंसान को हम लोग जो इंसान का मुहर लगाते हैं वो भी हम महिला लोग लगाते हैं। जिंदगी की यही सवाल है। हमसे पूछा जाता है कि हम कौन है। अरे हम कौन है, पूछो अपनी इस वीरान जिंदगी से जहां पर हमने उम्मीदों के फूल खिलाए थे। हम कौन है, पूछो अपनी उस शरीर की जख्मों से जहां पर हमने प्यार के मरहम लगाए हैं। हम कौन है, पूछो अपनी इस इंसानी नस्लों से जिसे हमने इंसान के मोहर लगाए हैं और उसके बाद शायद कभी ना पूछो हम कौन हैं।
কথা বললাম শ্রমিক নেত্রী বাবলি দের সঙ্গে চিন্তনের পক্ষ থেকে।